सभी का स्वागत है gostudy यूट्यूब चैनल के ऊपर। आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि इन क्लासेस के अंदर हम SSC CHSL exam 2023 के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड मैथ के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे हैं और ये क्लास नंबर फोर है। जो भी प्रीवियस क्लासेस हुई हैं जाकर उनको भी देख लो भाई, क्योंकि उन क्लासेस से लेकर इन क्लासेस तक जो भी मैं आपको क्वेश्चन करवा रहा हूँ, उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने का जो आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ, जो ट्रिक सिखा रहा हूँ, वो इतने इंपॉर्टेंट है कि इन्हीं पर बेस्ड आने वाले CHSL exam के अंदर आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो मैं ज़्यादा नहीं कहना चाहूँगा, सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि class अगर आप देख रहे हैं और मेरा पढ़ाने का तरीका आप लोगों को पसंद आ रहा है तो भाई class को शुरुआत से आखिरी तक देखिएगा, तभी आपको इन क्लासेस का बेनिफिट मिलेगा। और जो भी बच्चे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पूरी वीडियो देखने के बाद अगर आपको मेरे कॉन्सेप्ट, ट्रिक्स और पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। पहले क्वेश्चन के साथ class को स्टार्ट कर रहा हूं और देखते हैं पहले क्वेश्चन के अंदर हम क्या सीख सकते हैं। पहला क्वेश्चन ही बहुत ही इजी क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कहता है कि एक संख्या और उस संख्या के वर्गमूल के बीच का अंतर जो है वो दो है। कहने का मतलब एक संख्या मान ली आपकी x है और उसी संख्या का वर्गमूल मान लिया मैंने कि वर्गमूल x है, उसका जो अंतर है ना भाई वो आपका कितना आ रहा है, वो आपका दो आ रहा है। अब देखिए अगर आप x एक रखोगे तो क्या आपका दो आएगा? नहीं। दो रखोगे तो दो का तो आपका जो है वो रूट निकलेगा ही नहीं, तीन का भी निकलेगा, चार का निकलेगा। अगर आप यहां पर x बराबर चार रखोगे और अंडर रूट के अंदर, सॉरी यहां पर माइनस और यहां पर जब आप चार रखोगे तो चार का रूट क्या निकलेगा, दो निकलेगा। और जब चार में से दो माइनस करोगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, दो बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा। कहने का मतलब है कि ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल सही जवाब है। तो इसी तरीके के क्वेश्चन आपके CHSL exam के अंदर आएंगे, इसीलिए कंसिस्टेंटली क्लासेस को देखो और कॉन्सेप्ट को सीखो। मेरा वादा है कि आपको SSC CHSL exam के अंदर अच्छा स्कोर दिला दूंगा भाई। अगला क्वेश्चन कहता है कि यदि 30, 50 और 70 छात्रों के तीन बैचों के औसत अंक 55, 70 और 70 हैं तो सभी छात्रों के औसत अंक कितने हो जाएंगे? तो कहने का मतलब है कि 30, 50 और 70, क्या मैं इनका रेशियो ले लूं? अगर मैं रेशियो ले लूं थ्री, फाइव और सेवन तो चलेगा, कोई दिक्कत तो नहीं है? आप कहेंगे बिल्कुल सर दिक्कत नहीं है। तो जो 30 छात्र हैं उनका औसत आपका कितना आ जाएगा, 55 आ जाएगा। और ये जो पांच छात्र हैं इनका औसत आपका 70 आ जाएगा और इन सात का भी आपका औसत कितना आ जाएगा, 70 आ जाएगा। सॉरी बच्चों, ये मैंने 77 कर दिया, उस चीज़ के लिए माफ़ी चाहता हूँ। ये भी आपका 70 और ये भी आपका 70 हो जाएगा। अब कहने का मतलब है कि अगर सात तीन दस पाँच पंद्रह रेशो का मैं अगर सभी का एवरेज 55 मान लूँ तो यहाँ से जो एक्स्ट्रा आएगा वो मैं यहाँ पर आपका जोड़ दूंगा। अब मैं कहूँ कि 55 से ये कितना एक्स्ट्रा है, तो आप कहेंगे सर आपका जो है ये 15 एक्स्ट्रा है। ये 15 क्या है, ये एवरेज एक्स्ट्रा है। लेकिन अगर ओवरऑल एक्स्ट्रा की बात करूं तो पंद्रह पचे पचहत्तर जो है वो आपके जो है वो मार्क्स एक्स्ट्रा हैं।
अगर इससे बात करूं तो यहाँ पर भी आपका 15 एक्स्ट्रा है, तो ये तो एवरेज है, लेकिन 7 है यहाँ पर, तो 15 सते 105। ओवरऑल मार्क्स जो है वो कितने एक्स्ट्रा हैं, 105 एक्स्ट्रा हैं। तो 75 और 105 कहने का मतलब है कि टोटल जो है वो 180 मार्क्स जो है वो एक्स्ट्रा हैं, कितने, 55 से। तो हम इसको कितने में डिवाइड करेंगे, 7 3 10 5 15, क्योंकि जो एक्स्ट्रा आया है वो सभी में बांटेंगे। बिल्कुल भाई, तो 15 से डिवाइड कर दो, 15 एक कम 15 और बचेगा 3, 15 दूनी 30, 12 जो है वो एक्स्ट्रा आया है एवरेज में। तो हाँ, ये भी आपका एवरेज ही तो आपने माना था भाई, है ना। तो 15 में जब आप 12 जोड़ेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, आपका हो जाएगा 67। कहने का मतलब है जो आपका राइट आंसर हो गया वो 67 इसका बिल्कुल सही जवाब हो गया। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में कौन सा विकल्प 11 से विभाज्य है। अगर आपको 11 की डिविजिबिलिटी पता है तो आप इस क्वेश्चन को बहुत ही आराम से कर लेंगे। जैसा कि 11 की डिविजिबिलिटी कहती है कि एक नंबर छोड़कर जोड़ लो और उसके बाद दूसरा जो बचा है उनको जोड़ लो और उनका डिफरेंस आपका 0 या फिर 11 आना चाहिए। वही चीज करेंगे, 2 1 3, 3 1 4, 4 और आपका 8 7 15, इनका जो है डिफरेंस क्या आपका 0 या फिर आपका 11 आ रहा है। आप कहेंगे सर बिल्कुल आ रहा है, तो आपका राइट आंसर यही हो जाएगा। अभी आपका जो है वो सिर्फ 11 दे रखा है तो आप चेक करके भी आंसर दे सकते हैं, लेकिन कहीं पर दिया होगा 3 5 7 और 11, इन सबसे डिविजिबल, तो आपको सारे ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे। लेकिन यहाँ पर सिर्फ आपका 11 से विभाज्य दे रखा है, तो आप अगर पहला ऑप्शन ही आपका 11 से डिविजिबल दिखाई दे रहा है तो आप पहले आंसर को ही जवाब दे सकते हैं। ओके, अदरवाइज आपको सारे चेक करने पड़ेंगे। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि चौरासी सौ रुपए पर डेढ़ वर्ष के लिए 12% वार्षिक ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज की गणना कीजिए जो अर्धवार्षिक रूप से चक्रवृद्धि किया गया है। देखिए इस क्वेश्चन को करने के मैं आपको दो तरीके बताऊंगा, एक जो है वो बेसिक बताऊंगा, वो बेसिक भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए, और एक मैं आपको अप्रॉक्स मेथड बताऊंगा। दोनों मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि आपको बेसिक नहीं पता होना चाहिए, बेसिक तो पता ही होना चाहिए, क्योंकि अगर अप्रॉक्स नहीं लगेगा तो फिर बेसिक ही काम आएगा, ठीक है। और वो भी बेसिक का बेसिक नहीं है भाई, वो भी एक शॉर्ट है। चलिए कैसे, मैंने माना कि आपका जो है वो 12% रेट है और आपका जो है वो ब्याज की दर कैसे लेनी है, वो अर्धवार्षिक लेनी है। अर्धवार्षिक में क्या होता है कि जो आपकी रेट दे रखी है वो हाफ हो जाएगी, मतलब कहने का मतलब रेट आपकी 6% हो जाएगी। और अगर बात करेंगे टाइम की तो टाइम आपका क्या हो जाएगा, दोगुना हो जाएगा। कहने का मतलब अगर डेढ़ वर्ष दे रखा है तो टाइम आपका हो गया 3 साल, 3 ईयर आपका टाइम हो गया। इतनी बात क्लियर है? ये चीज अगर आपको क्लियर है तो अब आप देखो मेरा करने का तरीका, आप लिखो चौरासी सौ।
ठीक है, चौरासी सौ का निकालो छः परसेंट कितना निकलता है, आप कहेंगे सर जीरो से जीरो काट देंगे तो आपका निकल के आ जाएगा कितना, छः चौक चौबीस, कैरी आया दो, छः अठे अड़तालीस, दो पचास, पाँच सौ चार निकल के आया। उसके बाद अब आप पाँच सौ चार का छः परसेंट निकालो, पाँच सौ चार का कितना निकालोगे, छः परसेंट। जब आप पाँच सौ चार का छः परसेंट निकालोगे तो कितना हो जाएगा, छः चौक चौबीस का चार, ठीक है, कैरी आया दो, दो लिख दो भाई, और उसके बाद पाँच छः का तीस, और दो पॉइंट लगाओगे यहाँ पर क्योंकि बेस में जीरो है तो आपका यहाँ पर पॉइंट आ जाएगा। कहने का मतलब 504 का जब छः परसेंट आप निकालोगे तो कितना निकलेगा, तीस पॉइंट चौबीस निकलेगा। ओके, अब हमें तीस पॉइंट चौबीस का भी जो है वो, क्योंकि हम तीन साल पहले साल निकाल लिया, दूसरे साल निकाल लिया, अब हमें तीस पॉइंट चौबीस का जो है वो छः परसेंट निकालना पड़ेगा इंटू छः परसेंट। आराम से बता रहा हूँ इसलिए जल्दबाजी मत करिएगा, जिनको स्लो लगे वो 1.5x की स्पीड पर देखें ताकि उनको कोई दिक्कत ना हो। अब देखिए इसका टेबल, छः चौक चौबीस, ठीक है, कैरी आया दो, छः दूनी बारह, दो चौदह, कैरी आया एक, ठीक है, एक लिख दिया हमने, और छः तीन अठारह, और दो पहले ही लगा हुआ था दो पॉइंट, ठीक है, और जीरो दो तो यहाँ पर आ जाएगा। तो अब इनका क्या करना है, आपको करना है इंटू थ्री, फिर इंटू थ्री और इंटू एक, और अगर आप इसका गुणा कर देंगे उसके बाद उसको जोड़ देंगे तो आपका राइट आंसर मिल जाएगा। अब मैं ये ऊपर वाली सारी चीज़ें मिटा देता हूँ ताकि आपको जो है वो अच्छा लगे, ठीक है। जो चीज़ें मैंने आपको बता दी वो चीज़ें आप नोट कर लेना भाई। अगर आप गुणा करेंगे तो पाँच तीन पंद्रह और चार तीन बारह, पंद्रह सौ बारह। ओके, अगर आप समझदार हैं तो आप यहीं से आंसर दे सकते हैं कि पंद्रह सौ बारह इसके नियर भी जा रहा है, ठीक है। और अगर आप समझदार नहीं है तो इसको भी गुणा करके निकालोगे, इसको भी गुणा करके निकालोगे, फिर जोड़ोगे और अपना टाइम वेस्ट करोगे, ठीक है। अगर आप समझदार हैं तो सिर्फ यहीं से आप आंसर को दे सकते हैं। पहला मेथड मैंने आपको बता दिया, अगर आपको फिर भी डाउट है तो गुणा करके जोड़ लेना, ठीक है। और दूसरा मेथड देखो, जो मैं दूसरा मेथड आपको बताने जा रहा हूँ, जब भी आपका परसेंट आपकी निकल के आए छः, क्योंकि हम हाफ ईयरली रेट ले रहे हैं और टाइम आपका निकल के आए तीन साल, ठीक है, तो आपको क्या करना है कि एक बार इसको जो है वो सिंपल इंटरेस्ट में कन्वर्ट कर लो। छः तीन अठारह परसेंट, आप जो है वो चौरासी सौ का जो है डायरेक्टली आप जो है वो क्या निकाल लो, आप अठारह परसेंट निकाल लो। ऐसा क्यों कह रहा हूँ मेरे भाई, ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर जो आपकी रेट है बहुत ही छोटी है, तीन साल के अंदर जब इसका सक्सेसिव निकालेंगे तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, इसीलिए मैं डायरेक्टली ले रहा हूँ, ठीक है। दूसरा मेरा डायरेक्टली लेने का, अप्रॉक्स लेने का क्या तरीका है कि सभी ऑप्शन के बीच बहुत बड़ा बड़ा गैप है, और खासकर ये जो आपका अप्रॉक्स दिख रहा है आंसर मुझे, वो जो है वो सबसे डिफरेंट है, इसीलिए मैंने जो है वो अप्रॉक्स लेना सिखा रहा हूँ। यहाँ पर जीरो से जीरो काट दिया तो आपका आ गया अठारह चौको बहत्तर, बहत्तर का दो, कैरी आया आपका सेवन, और अठारह अट्ठे कितना हो जाएगा, अठारह अट्ठे एक सौ चवालीस, और एक सौ चवालीस सात कितना हो जाएगा, सात चार ग्यारह, आपका जो है वो एक सौ इक्यावन, पंद्रह सौ बारह। अब आप कह सकते हैं कि ये जो पंद्रह सौ बारह है वो किसके नियर भी जा रहा है? आप इसके नियर भी जा रहा है, इसके नियर भी जा रहा है, इसके नियर भी जा रहा है, किसके नियर भी जा रहा है? आप कहेंगे सर इसके नियर भी जा रहा है, आप इसे निकाल लगाकर आंसर निकल जाएंगे। लेकिन जो मैंने आपको पहला मेथड बताया वो मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है और उस पर बेस्ड आपको बहुत सारे क्वेश्चन आने वाले एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे, जहां पर ये आप अप्रॉक्स नहीं लगा पाएंगे। लेकिन अप्रॉक्स भी आपको पता होना चाहिए कि कई बारी ऐसे क्वेश्चन CHSL के अंदर दे दिए जाते हैं कि अप्रॉक्स से ही लग जाते हैं। जैसे कि ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है 2023 के अंदर, जो मार्च में पेपर हुए थे CHSL के, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए भाई क्या कहता है कि त्रिभुज ABC और PQR एक दूसरे के समरूप हैं। यदि BC बराबर पाँच, QR बराबर बारह पॉइंट पाँच और PQ बराबर छः पॉइंट पच्चीस है तो AB का मान ज्ञात कीजिए। देखिए ऐसे क्वेश्चन को आप जो है वो दस सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन पहले मैं आपको समझाऊंगा, फिर आपको खुद पता चल जाएगा कि क्यों दस सेकंड के अंदर हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले जैसा कि दो समरूप ट्रायंगल बनाने की बात कही गई है, तो सबसे पहले दो समरूप ट्रायंगल ट्रायंगल बना लो भाई। ठीक है, ये लो दो समरूप मैंने ट्रायंगल बना दिए। क्लियर है, इनको डिनोट कर देते हैं। ये आपका हो जाएगा ए और ये आपका हो जाएगा बी, ये हो जाएगा सी, ये हो जाएगा पी, ये हो जाएगा आपका क्यू और ये हो जाएगा आर। इतनी बात क्लियर है। और इसमें BC जो दे रखा है वो आपका पाँच दे रखा है और QR बारह पॉइंट पाँच दे रखा है और आपका PQ जो है वो आपका सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फाइव दे रखा है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखिए जिस रेशियो में ये दे रखे हैं उसी रेशियो में तो ये होंगे ना भाई, ये बात आपको समझ आती है ना। अगर ये एक, एक रेशियो दो में है तो भी ये वाली भुजा भी एक रेशियो दो में होनी चाहिए, क्योंकि बात हो रही है समरूप की। समरूप में जो होते हैं सेम भुजाओं के सेम रेशियो होते हैं। अगर ये एक रेशो होगा तो ये एक रेशो होगा, अगर ये दो रेशो होगा तो ये दो रेशो होगा, अगर ये तीन रेशो में होगा तो ये तीन रेशो में होगा। इसीलिए हम इनके रेशोज को निकाल लेते हैं। रेशो हम निकालेंगे पाँच बटे करेंगे बारह पॉइंट पाँच को ना मान के पचास मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसकी भुजा जो हमें निकालनी है एक्स, इसकी भुजा हमें पता है वो कितनी है, सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फाइव है। ओके, अब देखिए ये दो अंकों के बाद पॉइंट लगा है, इसको हटा दो, ये पॉइंट अंकों के बाद लगा, ये पॉइंट से पॉइंट कट जाएगा। ओके, पच्चीस पच्चीस में कितना होता है आपका छह सौ पच्चीस होता है, और पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, ये पचास हो जाएगा। अब इसको फिर काट लो, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, तो आपका जो है x बराबर कितना आ गया, पाँच बटे दो बराबर x आ गया। तो x का मान क्या निकल के आ जाएगा, टू पॉइंट फाइव, इसका बिल्कुल सही जवाब निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन करना है, ये डायग्राम नहीं बनाने हैं, आपको भुजाओं का ज्ञान होना चाहिए। ठीक है, अगर आपको भुजाओं का ज्ञान होगा तो आप डायरेक्टली जितना ये वाला फंक्शन है ना, सिर्फ यही आप ऑपरेशन करेंगे, अदरवाइज ये सारी चीजें आप बिल्कुल नहीं लिखेंगे। अगर आप ये करना सीख गए मेरे साथ, जब आप रेगुलर प्रैक्टिस करोगे, ऐसे क्वेश्चन तीन से चार बार मैं आपको करवा दूंगा, तो ये वाली चीजें जो है ना आपके दिमाग में बैठ जाएंगी क्वेश्चन पढ़ते ही। आप सिर्फ इतना ऑपरेशन करोगे और क्वेश्चन को दस सेकेंड में सॉल्व कर लोगे। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ।
आई होप सारे क्वेश्चन आपको क्लियर हो रहे होंगे। अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा मुझे। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक ट्रेन की गति 108 किलोमीटर प्रति घंटा है, ट्रेन द्वारा 11 सेकंड में तय की गई दूरी कितनी होगी। अब आपकी जो आपकी दूरी है वो मीटर में निकल के आ रही है, मतलब आपको जो है वो स्पीड कौन सी लेनी है, वो लेनी है मीटर पर सेकंड, क्योंकि मीटर पर सेकंड जब आप स्पीड लेंगे तभी आप जो है वो दूरी जो है वो मीटर में निकाल पाएंगे। एग्जामिनर आपको इस क्वेश्चन के अंदर सिर्फ इतना जांचना चाहता है, क्या आपको यूनिट का खेल आता है, क्या आप किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में चेंज कर लेते हैं, या फिर आप मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करना आपको आता है या नहीं है, सिर्फ एग्जामिनर आपसे ये जानना चाहता है, उसी पर बेस्ड ये क्वेश्चन है। अगर यहाँ पर आपका 108 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है तो इसको सबसे पहले हमें मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए हमें किससे गुणा करना पड़ेगा, पाँच बटे अठारह से गुणा करना पड़ेगा और इंटू आपका टाइम 11 सेकंड। अगर आप इसे काटेंगे तो नौ दूनी अठारह, ठीक है, नौ एक कम नौ और नौ दूनी अठारह, फिर इसको दो से काट देंगे ये छः बार चला जाएगा, तो छः पंचे तीस, आपका कितना निकल के आएगा, छः पंचे तीस इंटू ग्यारह, तो आपका जो आंसर निकल के आएगा वो ग्यारह तीन तैंतीस यानी तीन सौ तीस मीटर आपका बिल्कुल सही जवाब निकल के आएगा, जो कि आपका डी ऑप्शन के अंदर दे रखा है। क्लियर हो गया क्वेश्चन। किसी को अगर डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दो कि सर इस क्वेश्चन के अंदर मुझे ये डाउट है। अगला क्वेश्चन देखिए भाई क्या कहता है, बारह सेमी ऊंचे लकड़ी के ठोस शंकु के आधार की परिधि चवालीस सेमी है, तो इसका आयतन ज्ञात करिए। किसी भी किसी भी शंकु का आयतन ज्ञात करने का फॉर्मूला आपको पता है, one by three pi r square h. ये बात आप सभी को पता है ना, वॉल्यूम निकालने का फॉर्मूला अगर आपको नहीं पता है तो भाई सीख लो, ये इसका फॉर्मूला होता है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई, इसको साइड में लिख लो, ठीक है। अब अगर मैं आपको एक क्या बना के दूं, एक ये लीजिए एक शंकु बना लेते हैं, ये आपका शंकु हो गया, ये लीजिए ये आपका शंकु बन गया। देखिए डायग्राम इसलिए मैं आपको आराम से बना के सिखाता हूं ताकि आपको जो है वो चीज़ें समझ आएँ। अब देखिए इसकी हाइट आपकी बारह दे रखी है और ये वाली जो परिधि है ना भाई, ये जो सर्कल है इसकी परिधि चवालीस दे रखी है, और जब भी परिधि चवालीस दे रखी हो आप तुरंत कह सकते हैं कि उसकी त्रिज्या कितनी होगी, सात होगी। अब ये बेसिक अगर आपको नहीं पता है तो भाई बेसिक आपको पता होना चाहिए, ठीक है, तभी आप जो है वो पेपर के लिए तैयारी कर रहे हैं, आप सीख नहीं रहे भाई, आप प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो प्रैक्टिस के अंदर मैं यहाँ पर आपको बिल्कुल बेसिक नहीं सिखाऊंगा भाई, जो बेसिक से भी बेसिक होगा। कोशिश करूंगा फॉर्मूले आपको सिखाता रहूं, लेकिन ये जो छोटे-छोटे बेसिक है ना भाई, ये आपको पता होने चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो है वो क्या मिल गई, आर भी मिल गया, एच भी मिल गया, तो वैल्यू को पुट कर सकते हो। आप कहेंगे हाँ बिल्कुल सर पुट कर सकता हूँ, तो पुट कर दो भाई, वन बाई थ्री पाई का मान रख दो बाईस बटे सात।
इंटू आर आपको पता है सेवन इंटू सेवन और एच आपको पता है आपका बारह है। अब इसको काट लो भाई, सात से तो ये कट जाएगा, है ना, ब्लैक से काटो भाई, सात से ये कट जाएगा, तीन चक्कू बारह, तो कितना कितना आ गया, बाईस चक्कू अट्ठासी इंटू सेवन। तो जो आंसर आपका निकल आएगा आठ सत्ते छप्पन का छः, कैरिया पाँच, आठ सत्ते छप्पन, छः पाँच ग्यारह, तो आपका छः सौ सोलह जो है वो आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका ए ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। I hope ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट रहा हो तो मुझे बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि एक आदमी को एक कार्य पूरा करने में 16 दिन लगते हैं, एक महिला उसी कार्य को 12 दिन में करती है। उन्होंने एकांतर दिनों में एक साथ कार्य करना शुरू किया और आदमी ने पहले दिन कार्य किया, उन्हें कार्य पूरा करने में कितना समय लगेगा। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले इनकी इफिशियंसी निकालनी पड़ेगी आपको। अगर मैन जो है उसे कितने दिन में करता है, उसे 16 दिन में करता है, और फीमेल उसे कितने दिन में करती है, वो इसे 12 दिन में करती है। अगर इनके जो है वो एलसीएम की बात करें तो 48 इनका एलसीएम आ जाएगा। इतनी बात क्लियर है। तो इफिशियंसी कितनी आ जाएगी, सोलह तीन अड़तालीस और बारह चौको अड़तालीस। मतलब मेल जो है वो तीन की इफिशियंसी से करता है और फीमेल चार की इफिशियंसी से करता है। और आगे कहा गया कि उन्होंने एकांतर दिनों में कार्य करना शुरू किया, मतलब एक दिन मेल करेगा तो दूसरे दिन फीमेल करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज नोट करो कि पहले दिन अगर मेल आएगा, आदमी ने पहले कार्य किया तो पहले दिन आदमी ने काम किया तो पहले दिन जो है एक दिन में कितना काम होगा, तीन काम होगा। तीन की इफिशियंसी से करेगी तो तीन काम होगा। और अगले दिन कितना काम होगा, अगले दिन जो है फीमेल आएगी तो चार काम होगा। तो कहने का मतलब है कि आपका दो दिन में कितना काम हो गया, दो दिन में आपका सात काम हो गया, ठीक है। ये आपके दिन है और ये आपके काम है। हमें कितना काम करना, हमें अड़तालीस काम करना। तो सात का टेबल पढ़ लो, सात पंजे पैंतीस, सात छंग बयालीस, सात सत्ते उनचास। तो उनचास तो ज़्यादा हो जाएगा, हम सात छंग बयालीस, छः से इसको डिवाइड कर देते हैं और छः से इसको सॉरी मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो आपका जो बारह दिन है ना भाई, बारह दिन में बयालीस काम हो जाएगा। अब तेरहवें दिन कौन आएगा, तेरहवें दिन मैन आएगा, तो तेरहवें दिन अगर वो तीन काम करेगा तो पैंतालीस काम हो जाएगा। अब हमें काम कितना करवाना है, हमें काम करवाना है सिर्फ कितना, तीन। लेकिन यहाँ पर तो जो फीमेल है वो एक दिन में चार काम कर रही है। एक दिन में अगर वो चार काम कर रही है तो एक काम कितने दिन में करेगी, एक बटा चार दिन में जो है वो एक काम करेगी। इतनी बात क्लियर है, एक बटा चार दिन में एक काम करेगी। हमें कितने काम करवाने हैं, हमें तीन काम करवाने हैं। तो इसमें तीन का गुणा कर दो और इसमें तीन का गुणा कर दो। ओके, तो एक चीज यहाँ पर क्लियर आ गई, ये जो तीन काम जो बचा हुआ काम है वो कंप्लीट कितने दिन में होगा, वो आपका तीन बटा चार दिन में। यहाँ पर आपने तेरह दिन लगा दिए हैं तो तेरह दिन आप और उसके बाद आप इसमें जोड़ोगे तेरह प्लस तीन बटा चार।
जब आप तीन बटा चार जोड़ोगे तो ये अड़तालीस काम कंप्लीट हो पाएगा। तो तेरह चक्कू बावन और बावन तीन कितना हो जाएगा, बावन तीन पचपन, पचपन बटे चार आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका बी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करना था, मैंने स्लोली स्लोली आपको इस क्वेश्चन को बताया है ताकि आपको कहीं पर कोई दिक्कत ना हो। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि tan the value of tan अड़तालीस, tan twenty three, tan forty two, tan sixty seven, तो इसकी वैल्यू बतानी है। देखिए मैंने आपको एक चीज़ सिखाई है कि tan A into tan B हमेशा बराबर वन कब होंगे, जब आपका ए प्लस बी बराबर आपका कितना होगा, 90 डिग्री होगा। ये कंडीशन होती है कि ए प्लस बी जब जोड़ें तो वो 90 बनने चाहिए, तो आपका tan A into tan B आपका वन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए tan A और tan B ये दोनों जोड़ के 90 बन रहा है, मतलब यहाँ से एक आएगा इंटू टेन तेईस और टेन सड़सठ नाइन्टी बन रहा है, यहाँ पर एक आएगा, तो एक इंटू एक आपका एक बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका बी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि रोहन ने पहले दो परीक्षाओं में सत्तर अंक और पचहत्तर अंक हासिल किए। सत्तर अंक का औसत प्राप्त करने के लिए उसे तीसरी परीक्षा में कितने अंक प्राप्त करने चाहिए? मैंने माना जब उसने पहली परीक्षा दी तो सत्तर अंक प्राप्त किए, दूसरी परीक्षा दी तो उसने पचहत्तर अंक प्राप्त किए, और हमें इस तीसरी परीक्षा में कितने अंक चाहिए कि तीनों का जो औसत है ना भाई वो कितना बन जाए, सत्तर बन जाए। इतनी बात क्लियर है। अब देखिए अगर मैं इसे सत्तर मान लूं, इसे सत्तर मान लूं, तो यहाँ पर आपका कितना एक्स्ट्रा आ रहा है। अब मैं मान रहा हूं, देखिए मैं मान रहा हूं कि इसे भी सत्तर मान लिया और इसे भी मैं मान लेता हूं सत्तर, तो अब आपके पास एक्स्ट्रा पांच आ रहा है ना, ये पांच एक्स्ट्रा आ रहा है ना। तो अब जो तीसरी परीक्षा होगी उसमें हमें सत्तर बनाने हैं, सत्तर बनाना है, ठीक है। तो सत्तर बनाना, पांच हमारे पास पहले से पड़ा है, तो इसको पैंसठ ही तो अंक चाहिए होंगे। अगर पैंसठ और पांच पहले से पड़ा है हमारे पास तो ये सत्तर बन जाएगा। तो हमें जो तीसरे सब्जेक्ट में मार्क्स चाहिए वो हमें कितने चाहिए, वो हमें सिक्सटी फाइव सिर्फ चाहिए। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, सिक्सटी फाइव, इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ये क्वेश्चन करने का मतलब थॉट प्रोसेस सिखा रहा हूं मैं भाई, मैं कोई कॉन्सेप्ट नहीं सिखा रहा हूं, ये थॉट प्रोसेस सिखा रहा हूं कि आपको थॉट प्रोसेस आना चाहिए क्वेश्चन को सॉल्व करने का। आप तीनों को सत्तर मान लो और जो भी एक्स्ट्रा आ रहा है वो एक्स्ट्रा जो है वो उसमें जुड़ना चाहिए जो आपका आएगा। आपके पास एक्स्ट्रा पाँच दे रखा है तो आप सत्तर बनाना है तो पैंसठ ही तो लेकर आएंगे अंदर, पैंसठ ही तो मार्क्स लेके आना पड़ेगा, आपके सत्तर हो जाएंगे। राइट आंसर सिक्सटी फाइव इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, हर्ष अड़तालीस हजार में एक स्कूटर खरीदता है, उसने इसे पंद्रह परसेंट की हानि पर बेच दिया, उस पैसे से उसने एक स्कूटर खरीदा और उसे 22.5 परसेंट के लाभ पर बेच दिया, तो कुल लाभ या हानि कितना हो जाएगा। मैं कहता हूं कि 15 परसेंट हानि का मतलब है कि आपका तीन बटे बीस, बीस की चीज खरीद के लेके आया था और सत्रह में बेच दिया। इस जिस जितने में उसने बेचा है उसी, उसी रुपए में तो उसने कोई चीज खरीदी है, तो कहने का मतलब है कि सक्सेसिव लग जाएगा, है ना। तो ये आपका 22.5 कितना होता है, नौ बटे चालीस होता है, ये आपको पता होना चाहिए, बार बार मैं आपको नहीं सिखाऊंगा। अब यहाँ पर उसने इतना प्रॉफिट लिया है, अब 40 की ये 17 का बेचा था, 40 रेशियो में खरीदा और उनचास रेशियो में बेच दिया। अब आपको यहाँ पर जो है वो क्या निकालना है, प्रॉफिट निकालना है। ये भी सीपी है और ये भी सीपी है, ये भी एसपी है, ये भी एसपी है, तो यहाँ पर आप गुणा कर लो, क्योंकि मैंने सक्सेसिव लगा दिया। ठीक, चार दूनी आठ, आठ सौ हो गया। ठीक, सत्रह नवैया एक सौ तिरपन, तिरपन का तीन आ जाएगा, कैरी आया पंद्रह। ठीक है, सत्रह चकू अड़सठ, अब जब पंद्रह में अड़सठ जोड़ेंगे तो आठ पंच तेरह, छः एक सात एक आठ, तो आठ सौ तैंतीस। कहने का मतलब है जो आपका प्रॉफिट होगा वो आठ सौ के ऊपर तैंतीस का प्रॉफिट होगा। यही तो प्रॉफिट निकल के आया मेरे भाई, है ना। तो अगर आप इसको काटेंगे तो जीरो से जीरो काट देंगे और आठ से काटेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, आठ चकू बत्तीस, कैरी आया आपका एक। ठीक है, आठ एक कम आठ, ठीक है, दशमलव लगाया, आठ एक कम आठ, बचा आपका कितना, दो। ठीक है, तो चार पॉइंट पच्चीस आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, वो भी प्रॉफिट, ए आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, चार पॉइंट एक सौ पच्चीस प्रॉफिट इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भाई कहता है कि तीन संख्याएं ए बाई थ्री, बी और सी का माध्य और संख्या B by three, C by three और एक्स का माध्य जो है वो तीन एक्स के तीन एक्स का मान है। क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, एक बार पढ़ो। Okay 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 okay, question को पढ़ लिया होगा आपने, ठीक है। क्वेश्चन यही कहता हूं, इसीलिए कहता हूं कि क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ा करो। जैसे देखिए मैंने जो है वो सही से क्वेश्चन को नहीं पढ़ा तो मुझे जो है वो पहली बार में समझ नहीं आया, इसीलिए कहता हूं क्वेश्चन को सही से पढ़ो। तीन संख्याओं ए बाई थ्री, बी और सी का माध्य और संख्या B by three, C by three और एक्स का माध्य समान है, तो थ्री एक्स का मान आपको बताना है। तो सिंपली सबसे पहले क्या करो, A by three plus B by और प्लस सी, तो इनका माध्य करेंगे तो माध्य हम तीनों को जोड़ने के बाद डिवाइड बाई थ्री कर देते हैं ना भाई, यही तो करते हैं, यही करते हैं ना भाई। तो इनको क्या करो, डिवाइड बाई थ्री कर दो। क्या हो रहा है भाई, इनको कर दो डिवाइड तीन। ये किसके बराबर है, ये बराबर है आपका बी बाई थ्री।
C by three plus x के माध्य के, ओके, तीन से। अब मैं ये चीज़ कह सकता हूँ कि आप जो है वो तीन को तीन से काट सकते हैं, काट सकते हैं। अब आपके पास क्या बचा, अब आपके पास a by three b plus c ये बचा है, तो मैं क्या करूँगा, बी से बी को माइनस कर दूंगा, तो यहाँ पर a by three plus b में मैंने माइनस कर दिया आपका क्या, माइनस बी बाई थ्री, ठीक है, प्लस सी में मैंने माइनस कर दिया ये सी बाई थ्री को, और हमारे पास क्या बचा, एक्स बचा। इतनी बात क्लियर है। अब अगर आगे इसे फर्दर solve करोगे तो आपके पास क्या आंसर निकल के आएगा, ए बाई थ्री प्लस आपका थ्री बी माइनस बी तो आपका टू बी निकल के आ जाएगा, टू बी बाई थ्री, ठीक है, प्लस थ्री का जब सी से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री सी माइनस सी तो आपका टू सी आ जाएगा और डिवाइड बाई थ्री बराबर आपका एक्स। अब आपको नज़र आ गया होगा कि आंसर इसका क्या होगा। कैसे नज़र आ गया होगा, आप कह सकते हैं कि आप जो है वो आप three a plus two b plus आपका टू सी बराबर ये तीन जो है इधर चला जाएगा तो थ्री एक्स आपका जो है वो आंसर निकल के आ जाएगा a plus two b plus two c, क्योंकि हमसे थ्री एक्स पूछा था तो आपका बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। I hope अब आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखो, एक कक्षा में लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या का अनुपात ग्यारह अनुपात नौ है। तीस लड़कों और बीस लड़कियों ने एक परीक्षा उत्तीर्ण की। परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले छात्रों का प्रतिशत ज्ञात करिए। मैंने माना कि बॉयज़ जो है ना, बॉयज़ और आपके गर्ल्स, इनका जो अनुपात दे रखा है वो अनुपात क्या दे रखा है, ग्यारह अनुपात आपका नौ दे रखा है। इतनी बात क्लियर है। उसमें जो है वो तीस पर, तीस परसेंट लड़कों ने और बीस परसेंट लड़कियों ने परीक्षा उत्तीर्ण की, तो तीस परसेंट यहाँ पर उत्तीर्ण हुई है और बीस परसेंट यहाँ पर उत्तीर्ण हुई है। तो हमें क्या निकालना है, कितने परसेंट जो है ओवरऑल हुए हैं। इतनी बात क्लियर है। अब देखिए, अब इस क्वेश्चन को किस तरीके से किया जाएगा। आप इसे तीस परसेंट, अब ये देखिए कितना परसेंट एक्स्ट्रा है। आप बेस मान लीजिए कि बीस परसेंट जो है वो सभी बच्चे पास हुए हैं। अब जो एक्स्ट्रा आएगा उसको हम जोड़ देंगे। ये कितना एक्स्ट्रा है आपका, दस एक्स्ट्रा है, बीस से दस परसेंट एक्स्ट्रा, और दस और ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे ग्यारह दहम एक सौ दस, ग्यारह दहम एक सौ दस एक्स्ट्रा है। ये कितने में डिवाइड होगा, ग्यारह नौ बीस में डिवाइड होगा। ये कट गया, आपका कितना प्लस का आया, आपका पाँच पॉइंट पाँच आया ना भाई, पाँच पाँच दस और पॉइंट फाइव, हाँ पाँच पॉइंट पाँच आया। तो जब आप यहाँ पाँच पॉइंट पाँच को जोड़ देंगे तो आपका कितना निकल के आ जाएगा, पच्चीस पॉइंट पाँच आपका जो है वो ओवरऑल परसेंट निकल के आ जाएगा, जो कि आपका जो है वो कहाँ पर दिख रहा है, डी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। I hope बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। इस बेस, इस पर बेस्ड मैंने आपको इस class के अंदर तीन क्वेश्चन करवा दिए, तीनों क्वेश्चन आपको समझ आ गए होंगे। सेकंड क्वेश्चन था, उसके बाद एक और क्वेश्चन था और ये एक और क्वेश्चन आ गया। तो तीन क्वेश्चन जो है वो एवरेज पर आपके सामने रख दिए गए हैं। अब आपको कोई डाउट नहीं बचा होगा।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि यदि दो शंकु के आयतन का अनुपात ग्यारह अनुपात सोलह है तो उनके आधार की त्रिज्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है तो उनकी त्रिज्याओं का अनुपात क्या हो जाएगा। आयतन का, आयतन का आपको पता है क्या फॉर्मूला होता है, वन बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, ये एच वन हो गया, ये एच वन हो गया, अपॉन आपका one by three pi R square, ये आर टू हो जाएगा और एच टू हो जाएगा। इनका जो अनुपात दे रखा ना भाई वो आपका ग्यारह अनुपात सोलह दे रखा है। इतनी बात आपको क्लियर है। मैं कहता हूं कि ये आपका one by three, one by three, pi, pi तो कांस्टेंट है, तो इसको तो भाई हटाई दो, इसका तो यहाँ पर कोई यूज़ नहीं है। मैंने क्या किया भाई, इसको मिटा दिया, ठीक है। तो आपके पास अब क्या बचा, अब आर वन का स्क्वायर एच और are to का स्क्वायर एच बचा। अब आपके पास वैल्यू क्या दे रखी है, आपके पास आर वन की वैल्यू दे रखी है, are to की वैल्यू दे रखी है। तो यहाँ पर जब आर वन रखेंगे तीन रेशो तो तीन तीन नौ हो जाएगा, और नीचे जब चार रखेंगे तो चार चौकू सोलह हो जाएगा। कहने का मतलब है कि आपका नौ एच वन अपॉन आपका सोलह एच टू आ गया और बराबर आपका कितना है ग्यारह अनुपात सोलह। अब ये नौ इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, हो जाएगा ना भाई, तो हम इधर कर देते हैं गुणा नौ और ये सोलह उधर चला जाएगा, ये लो इधर सोलह आ गया। अब यहाँ से हम इनको मिटा देते हैं, है ना, मिटा दिया भाई। अब एच वन और एच टू का रेशियो निकल के आ गया जो हमसे पूछा गया है। क्या निकल के आया, सोलह से सोलह कट जाएगा, अनुपात आपका निकल आएगा ग्यारह अनुपात नौ, जो कि आपका ए ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। I hope आपको बिल्कुल क्वेश्चन समझ आ गया होगा। हमें जो चीज़ कांस्टेंट होती है उसको हटा देना होता है। जब आप इसको बार बार करेंगे तो आप जो है वो सीधे यहाँ पर डायरेक्टली लिखेंगे और इनका आंसर दे देंगे, डायरेक्टली करेंगे। लेकिन जब आप इस क्वेश्चन को तीन से चार बार करेंगे तभी आप डायरेक्टली दे पाएंगे। देखिए पेपर लोगों का कैसे निकलता है, ऐसे ही निकलता है, मैक्सिमम प्रैक्टिस करते हैं तब जाके निकलता है, क्योंकि आपको सौ मिनट सॉरी साठ मिनट के अंदर सौ क्वेश्चन करने होते हैं। तो आप अंदाज़ा लगाओ पर क्वेश्चन के लिए कितना आपको टाइम मिलेगा। जब आपने क्वेश्चन बहुत बार किया होगा तभी तो आप क्वेश्चन कम से कम समय में कर पाएंगे। आपके सामने कोई नई चीज़ रख दी जाएगी तो आप उसको समझने में ही दो चार दस सेकंड लगा देंगे, तो सॉल्व करने में आप कितना टाइम लगाएंगे। इसलिए कहता हूं कि मैक्सिमम प्रैक्टिस करो मैथ की, जितनी मैक्सिमम प्रैक्टिस करोगे आपको उतना फायदा मिलेगा एग्जामिनेशन के दौरान। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक कॉट तीस टेन साठ प्लस कॉट साठ और टेन तीस का मान क्या हो जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर देखिए आपको वैल्यू पुट करनी है, बहुत आसान क्वेश्चन है। इसको आप होमवर्क में मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे। होमवर्क कॉट तीस की वैल्यू, टेन तीस की वैल्यू या कॉट साठ की वैल्यू, टेन तीस की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। उसकी वैल्यू सिंपली आप यहाँ पर पुट करके मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे। मुझे लगता है कि सारे बच्चे इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री का सबसे ईजी सवाल है। अगर आपको ट्रिग्नोमेट्री की वैल्यूज नहीं याद हैं मतलब आप ट्रिग्नोमेट्री का कोई भी सवाल नहीं कर पाएंगे। ओके, चलो।
अगला क्वेश्चन देखो भाई क्या कहता है, एक व्यक्ति तीन वर्ष के लिए साधारण ब्याज पर छह प्रतिशत की दर से बीस हजार रुपये उधार लेता है और वह इसे तुरंत किसी अन्य व्यक्ति को तीन वर्ष के लिए साधारण ब्याज पर आठ पॉइंट पाँच परसेंट प्रति वर्ष की दर से उधार दे देता है, तो प्रति वर्ष प्राप्त होने वाला लाभ प्रति वर्ष, एक बार देखिए जब मैंने इसे टेक्स्ट बुक या फिर ऑलिव बोर्ड पर जाकर देखा तो सिर्फ इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने वाले 25 से 23 परसेंट लोग थे। सभी बच्चों ने क्वेश्चन को छोड़ा। क्यों छोड़ा? क्योंकि वो यहाँ कंफ्यूज हो गए। क्वेश्चन इतना बड़ा देख के उनके अंदर एक डर पैदा हो गया, जबकि क्वेश्चन ने पता क्या पूछा था, प्रति वर्ष का लाभ निकालना। साधारण ब्याज है, छह परसेंट से कितना बड़ा है, टू पॉइंट फाइव बड़ा है, तो बीस हजार का आपको पता क्या निकालना था, आपको बीस हजार का सिर्फ आपको टू पॉइंट फाइव परसेंट निकालना था। क्या निकालना था, टू पॉइंट फाइव। ये दो जीरो से दो जीरो चला गया, एक जीरो से ये वाला पॉइंट उड़ गया, पच्चीस दूना पचास, आपका जो आंसर आना था ना भाई वो आपका आना था पाँच सौ, सॉरी पाँच हजार नहीं पाँच सौ, पाँच सौ इसका बिल्कुल सही जवाब था। ये क्वेश्चन पूछा गया था। अब बच्चे जो हैं वो अपना दिमाग लगा रहे हैं कि भाई इतना इजी क्वेश्चन तो एग्जामिनर नहीं पूछेगा। अरे भाई आपको कंफ्यूज किया जा रहा है। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस किसी ना किसी सेट में डाले जाते हैं जिसमें आपको जो है वो डराया जाता है कि क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन क्वेश्चन बहुत ईजी होता है। इसीलिए कहता हूं कि क्वेश्चन की प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करो, आपके डाउट्स क्लियर होते जाएंगे। चवालीस वस्तुओं का क्रय मूल्य जो है वो एक्स वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। तो सबसे पहले करो चवालीस वस्तुओं का क्रय मूल्य, मतलब आपका सीपी बराबर किसके है, एक्स वस्तुओं के एसपी के बराबर। अगर एसपी और सीपी का जो है वो रेशो निकालोगे, एसपी और सीपी का रेशो, तो क्या निकलेगा, एसपी का तो आपका चवालीस निकलेगा और सीपी का कितना निकलेगा, एक्स निकलेगा। लाभ जो है वो दस परसेंट है। लाभ दस परसेंट का मतलब आपका क्या हो गया, एक बटा दस। कहने का मतलब है लाभ कब निकलता है, लाभ आपका सेलिंग प्राइस माइनस आपका जो है वो कॉस्ट प्राइस, यही तो लाभ निकलता है। और नीचे क्या दे रखा होता है, नीचे आपका कॉस्ट प्राइस दे रखा है, वही तो परसेंट के बराबर होते हैं, वही तो प्रॉफिट परसेंट के बराबर दे रखा होता है, है ना। तो सेलिंग प्राइस आपका कितना है, सेलिंग प्राइस आपका चवालीस दे रखा है और सीपी कितना है, एक्स है, अपॉन सीपी आपका एक्स दे रखा है और परसेंट कितना है, दस परसेंट ना लिख के मैं एक बटा दस लिख रहा हूँ। ओके, अब इसको अगर मैं सॉल्व करूं तो ग्यारह का चवालीस से गुणा करेंगे तो चार सौ चालीस आ जाएगा, माइनस आपका दस एक्स, ठीक है, और जब इसको इधर गुणा करेंगे तो ये एक्स हो जाएगा। चवालीस चार सौ चालीस बराबर आपका जब ये उधर जाएगा तो ये हो जाएगा ग्यारह एक्स, ठीक है। अब इसे काट लो, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह चकू चवालीस, तो यहाँ पर दस, सॉरी चालीस, तो एक्स बराबर आपका कितना आ गया, फोर्टी आ गया, जो कि आपका बी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। क्लियर है मेरे सभी प्यारे साथियों ये क्वेश्चन? आशा करता हूं कि बिल्कुल अच्छे से ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा।
अगला क्वेश्चन कहता है कि बिंदु x से खींची गई स्पर्श रेखा वृत्त u पर स्पर्श करती है, O इस वृत्त का केंद्र है, यदि XU बराबर 15 सेमी है, OU बराबर 8 सेमी है, तो OX का मान क्या हो जाएगा। अब अगर आप इस क्वेश्चन को कम से कम तीन बार कर लेंगे तो आप डायरेक्टली इसका आंसर 17 दे देंगे। क्यों दे देंगे, अब मैं आपको सिखाता हूं क्यों दे देंगे। इसीलिए कहता हूं कि भाई मेरे साथ लगे रहो, मैं आपको सिखा दूंगा कि क्यों क्वेश्चन को जो है वो चंद सेकंड्स में आप करना सीख सकते हैं। मैंने माना ये आपका क्या है, एक सर्कल है और ये आपका O है, स्पर्श बिंदु आपका U है जो कि यहाँ पर स्पर्श करता है और यहाँ से एक रेखा जो है स्पर्श कर रही है, स्पर्श करते हुए ऐसे जा रही है, कैसे जा रही है, ऐसे जा रही है। ओके, तो हम इसको यहाँ से मिला देते हैं, इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं, I hope अब आ जाएगा ना भाई, अब आ जाएगा। चलो इतनी बात क्लियर हो गई। और ये जो स्पर्श रेखा है ना आपकी भाई, स्पर्श रेखा इसने बता रखी है, आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं कि स्पर्श रेखा जो है वो आपकी क्या है भाई, एक्स यू है, एक्स यू, और ये कितना दे रखा है आपका 15 दे रखा है। इतनी बात क्लियर है। और अगर हम इसको मिला देंगे तो एक चीज़ आप सभी को पता है कि स्पर्श रेखा पर जब केंद्र से लंब डाला जाता है तो वो ऑलवेज 90 डिग्री होता है। इतनी बात क्लियर है। दोबारा प्रॉपर्टी सुनो, जब भी एक वृत्त के केंद्र से स्पर्श रेखा पर लंब डाला जाएगा तो वो 90 डिग्री पर मिलते हैं। कहने का मतलब है कि ये आपका 90 डिग्री के सामने क्या होगा, कर्ण होगा। इतनी बात क्लियर है। और ये OU कितना दे रखा है, OU आपका 8 दे रखा है, तो आपका 8 15 17 आपका ट्रिपलेट याद हो गया ना, 8 15 17, क्योंकि ये तो आपका राइट एंगल ट्रायंगल बन गया ना भाई। अगर ये 90 डिग्री है, कहने का मतलब ये ट्रायंगल बन गया। कर्ण बड़ा होता है तो 8 15 17, कर्ण यहाँ पर आपका बड़ा है, राइट आंसर आपका 17 हो गया। इसलिए कहता हूं कि जब आप इस क्वेश्चन को तीन बार कर लेंगे तो चौथी बार डायग्राम नहीं बनाएंगे, आप डायरेक्टली 17 करके आएंगे, डायरेक्टली ट्रिपलेट से आंसर दे के आ जाएंगे। पढ़ो भाई अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि x minus one upon x बराबर four, then what is the value of x की power six plus one upon six. इस क्वेश्चन के अंदर आपको बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेगा, कुछ नया सीखने को मिलेगा। ये क्वेश्चन कहता है कि x आपका x minus one upon x बराबर चार दे रखा है। आप डायरेक्टली छः पर तो जा नहीं सकते, पहले आपको कहाँ पर जाना होगा, x की पावर थ्री माइनस से क्यूब में माइनस में ही जाते हैं, x cube हो जाएगा। और यहाँ पर आपको क्या निकालना होता है, p cube plus three p, ये वाला फॉर्मूला आपको पता है। तो p cube कितना, चार चौकू सोलह चौकू चौंसठ प्लस आपका तीन चौकू बारह, ये आपका कितना निकल के आ जाएगा, ये आपका निकल सेवन सिक्स सेवेंटी सिक्स निकल के आ, आ जाएगा। कहने का मतलब है कि आपका x cube plus sorry minus.
X cube minus one upon x cube जो है वो कितना निकल के आ गया, वो सेवेंटी सिक्स निकल के आ गया। इतनी बात क्लियर है। अब अगर आप इसका स्क्वायर कर दोगे तो सिक्स पे पहुंच जाओगे, बिल्कुल पहुंच जाएंगे भाई। एक्स की पावर सिक्स प्लस में पहुंचेंगे हम, ठीक है, और एक्स अपॉन की पावर सिक्स बराबर। अब यहाँ पर क्या करते हैं हम, पी स्क्वायर प्लस टू करते हैं। पी हमारा कितना, सत्तावन, छिहत्तर, तो छिहत्तर का स्क्वायर छह छह छत्तीस, कैरी आया तीन, सात छंग बयालीस, बयालीस दूना चौरासी, पचासी छियासी सत्तासी, सत्तासी का सात, ठीक, कैरी आया आठ, सात सत्ते उनचास, नौ सात नौ आठ सत्रह, है ना, fifty seven, fifty seven plus two, तो आपका जो आंसर आ जाएगा फाइव सेवन सेवन एट आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका डी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। मैं कह रहा हूं कि इसी तरीके से क्वेश्चन करने हैं भाई, और कोई अप्रोच मत लगाओ। मैं तो आपको बना के दिखा रहा हूं, आपको बनाना नहीं है। डायरेक्टली आपको कहां पर जाना है, क्यू पे जाना, चार चौकू सोलह चौकू चौसठ, चौसठ में बारह जोड़ूंगा तो आप छिहत्तर, ऐसे बनाना है। अब आपको माइंड में पता होना चाहिए कि इसका स्क्वायर और प्लस टू करना है और इसका आंसर आ जाएगा। तो कुछ नहीं करना होता है, बस यहाँ पर माइंड कैलकुलेशन करनी होती है। आप उसके लिए जो है वो कब प्रिपेयर हो जाएंगे, कब तैयार हो जाएंगे, जब आप लगातार मेरे साथ practice करेंगे तब आप तैयार हो जाएंगे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, सात सेमी व्यास वाले एक ठोस गेलों के दो बराबर भागों में काटा जाता है तो इसके कुछ कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होती है। मैं कहता हूं यार ये चीज़ लो, मैं आपको दिखाता हूं पहले डायग्राम के थ्रू, तब आपको चीज़ें बहुत ही अच्छे से समझ आएंगी। पहले हम लेते हैं ये लो, हमने लिया ये, ठीक है, और इसको थोड़ा सा ऐसे घुमाते हैं, ठीक है, और इसका बनाते हैं आपको डुप्लीकेट, ये लो, और इसको भी मोड़ते हैं हम थोड़ा ऐसे, है ना। I hope अब आपको बिल्कुल, ये लो थोड़ा सा और मोड़ते हैं ताकि जो है बिल्कुल एडजस्ट हो जाए। ये लीजिए। अब देखिए ये पहले तो पहले तो ये पूरा था, बात क्लियर हो गई। पहले क्या था, ये पूरा था। अब पूरे का कितना होता है फॉर्मूला आप सभी को पता है, पूरे का क्या निकालना तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ये होता है फोर पाई आर क्यूब होता है ना भाई। और अब कट गया है, कटने के बाद ये वाला और ये वाला ही तो फालतू आया है, और ये कितना होता है, ये पाई आर स्क्वायर होता है। तो पाई आर स्क्वायर ये हो गया आपका पाई आर स्क्वायर और ये हो गया आपका पाई आर स्क्वायर, तो टू पाई आर स्क्वायर हो गया, टू पाई आर स्क्वायर. अब मेरे भाई एक चीज़ बताओ, आपसे क्या पूछा गया, क्या आपसे डिफरेंस पूछा गया, क्या पूछा गया? आपसे सिर्फ पूछा गया जो आपका वृद्धि हुई है, सिर्फ आपको वृद्धि बतानी है। तो वृद्धि तो भाई सिर्फ ये वाली ही हुई है ना, तो सिंपली आप इसमें ये वाली रख दो वैल्यू टू इंटू बाईस बटा सात।
और आपका आर कितना दे रखा है, सात बटे दो, क्योंकि वो व्यास है, और सात बटे दो। इसको सॉल्व कर लो, वही तो वृद्धि निकल के आ जाएगी भाई। तो मैं सॉल्व करता हूँ, इसको सात से सात काट देता हूँ, दो से इसको काट देता हूँ और दो से इसको ग्यारह काट देता हूँ, तो ग्यारह सते सतहत्तर, राइट आंसर आपका सेवेंटी सेवन आ जाएगा। तो जब आप इन कॉन्सेप्ट को इस इमेज से समझते हैं ना, तब आपको कॉन्सेप्ट ज़्यादा समझ आते हैं। इसीलिए कहता हूं कि जो मैं आपको टाइम लेता हूं ना क्वेश्चन सॉल्व करवाने में, उसको आप लोग ये मत सोचा करो सर मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है जल्दी जल्दी कराओ। नहीं, क्या पता कोई ऐसा क्वेश्चन है जो सिर्फ डायग्राम से समझा जा सकता है, आपको लिख के समझाया नहीं जा सकता। अब इस क्वेश्चन को विदाउट डायग्राम आप नहीं समझ सकते हैं कि सिर्फ यहाँ पर आपकी वृद्धि पूछी गई है, कोई डिफरेंस नहीं पूछा गया है कि आखिर वृद्धि कितनी हुई है। तो वृद्धि ही तो बतानी थी भाई, ये और ये ही तो बढ़ा है, ये वाली की तो बात ही नहीं करी जा रही है। इसीलिए मैंने directly two pi R square निकाल दिया, जो कि सेवेंटी सेवन आपका सेंटीमीटर स्क्वायर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला देखो, अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगला क्वेश्चन भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके पेपर में बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। ये टाइप जो लेकर आया हूँ ना, ये इस टाइप पर क्वेश्चन मैं आपको जो मैंने आपको करवाया ना, पेपर सॉल्व करवाए हैं SSC CHSL मार्च महीने के जितने भी पेपर सॉल्व करवाए उनके अंदर दो तीन बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए मुझे ये थोड़ा क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा। अब देखिए, आपने एक चीज़ सुनी होगी ए प्लस बी और आपने पढ़ा होगा ए माइनस बी। ये क्या होता है? ये होता है A square minus B square. क्या ये फॉर्मूला आपको याद है? आप कहेंगे सर मुझे बहुत अच्छे से याद है। अगर बहुत अच्छे से याद है तो आप इस क्वेश्चन को बना लेंगे, और अगर बहुत अच्छे से याद नहीं है तो आप इस क्वेश्चन को नहीं बना पाएंगे। क्यों नहीं बना पाएंगे अभी आपको पता चल जाएगा क्यों नहीं बना पाएंगे। देखिए, अगर मैं इसे ए मान लूँ और इसे बी मान लूँ, इसे ए मान लूँ और इसे बी मान लूँ, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी, मैं इसे कह सकता हूँ कि ये आपका जो बन जाएगा वो आपका क्या बन जाएगा, K square minus one upon K square. इतनी बात बन जाएगी ना भाई, ठीक है। अब देखिए, अगर मैं इसे ए मान लूं और इसे बी मान लूं और इसे ए मान लूं इसे बी मान लूं, तो A A minus B A plus B ये क्या बन जाएगा, इन दोनों को जब मिलाएंगे तो आपका क्या बन जाएगा, के की power four minus one upon K की पावर फोर। इतनी बात क्लियर है। अब देखिए, अगर मैं कह दूं कि इसे ए मान लूं, इसे बी मान लूं और इसे ए मान लूं, इसे बी मान लूं, तो A minus B A plus B ये क्या बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा के की power eight minus one upon K की पावर एट, जो कि इसका आंसर हो जाएगा सी। इतना इजी क्वेश्चन है भाई। मैं कह रहा हूं यार, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपसे क्यों पूछे जा रहे हैं, सिर्फ आपको ये आजमाया जा रहा है कि क्या आपने अच्छे से प्रिपरेशन करी है या नहीं करी है।
यार इतने इजी इजी क्वेश्चन जब आपके एग्जाम में आएंगे क्या आप नहीं कर पाएंगे? आप क्या 10 सेकंड या 20 सेकंड में क्वेश्चन को खत्म नहीं कर पाएंगे? आप कहेंगे सर बिल्कुल कर लूंगा जब आपसे पढ़ रहा हूं, तो कर लेंगे भाई, सीखेंगे तो कर लेंगे, नहीं सीखोगे तो भाई नहीं कर पाओगे। अगला क्वेश्चन देखो, एक ट्रेन एक स्थान से एस सुबह 10 बजे प्रारंभ होती है और उसी दिन दोपहर 2:30 बजे दूसरे स्थान टी पर पहुंचती है, तो ट्रेन की गति 40 किलोमीटर सेकंड प्रति सेकंड है, तो ट्रेन द्वारा तय की गई दूरी कितनी हो जाएगी? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए 10 बजे से लेकर आपका कितने 2:30 बजे तक आपका कितना हो गया, आपका 4.5 आवर्स। अगर हम इसको रेशो में लिखेंगे तो 9/2 घंटा होता है। इतनी बात आपको पता है, पता होना चाहिए कि 4.5 घंटा को 9/2 लिखते हैं। ओके, अब देखिए 40 मीटर पर सेकंड है, हमें किलोमीटर में दी गई दूरी, तो हमें स्पीड को किलोमीटर पर सेकंड चाहिए, सॉरी मीट किलोमीटर घंटा चाहिए। तो हम अब क्या करेंगे, इसको कितने से गुणा करेंगे, इसको गुणा करेंगे 18/5 से। सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए हमने 5/18 से गुणा किया था, लेकिन हम इसको किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज कर रहे हैं तो हम 18/5 से गुणा कर रहे हैं, और इंटू टाइम कितना है हमारे पास 9/2। इतनी बात क्लियर हो गई। अब इसको सॉल्व कर लो, जब सॉल्व कर लोगे तो आपका जो है वो क्या निकल के आएगी, डिस्टेंस आपकी जो है वो निकल के आ जाएगी। अब देखिए अगर 2 से काटोगे तो ये 9 बार जाएगा और इसे 5 से काटोगे तो ये 8 बार जाएगा, तो आपकी जो डिस्टेंस निकल के आएगी नौ नौ इक्यासी इंटू आठ, इक्यासी इंटू क्या निकल के आ गई, 8 निकल के आ गई। आगे सॉल्व करोगे तो आठ एकम आठ और आठ आठ चौंसठ, सिक्स फोर एट मतलब 648 किलोमीटर आपका जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका बी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि एक चावल के मूल्य में 25% की वृद्धि की जाती है, चावल की खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जानी चाहिए जिससे चावल पर होने वाला व्यय जो है वो 40% तक कम हो जाए। देखिए प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर। इतनी बात क्लियर है। प्राइस आपने क्या कर दिया है, प्राइस भाई 25% तक वृद्धि कर दी है, मतलब प्राइस आपने 4 से 5 कर दिया, ये आपका प्राइस हो गया। कंजम्पशन के अंदर आपको जो है वो बताना है कि कितने प्रतिशत की कमी की जाए, कितने प्रतिशत की कमी की जाए जो है ये आपका कंजम्पशन हो गया कि बराबर एक्सपेंडिचर में जो है वो 40% की कमी आ जाए। कितने की कमी आ जाए, 40% की कमी। 40% कितना होता है, 2/5, मतलब 5 से जो है वो 3 हो जाए। इतनी बात क्लियर है। अब हमें ये निकालना है तो ये हम इसमें डिवाइड कर देंगे, 5 के नीचे 4 को डिवाइड कर देंगे, इसके नीचे इसको डिवाइड कर देंगे, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर देते, क्रॉस मल्टीप्लाई 25 माइनस चार तीन बारह। अब कितने की कमी आई है 25 के ऊपर, तो 25 के ऊपर कमी आई है आठ पाँच तेरह की और इंटू हंड्रेड।
तो यहाँ पर जो ये था आपका क्या था, खपत, कंजम्पशन थी ना, जो खपत थी भाई वो वो कितनी हो जाएगी, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चकू पच्चीस चकू सौ, तेरह चकू बावन, तो बावन परसेंट की जो है वो कमी आ जाएगी। राइट आंसर जो है वो आपका ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, समान क्षमता के दो बर्तन में रस और जल क्रमशः तीन अनुपात पाँच अनुपात तीन अनुपात एक अनुपात में जो है वो हैं। दोनों बर्तन के मिश्रण को मिलाकर एक बड़े बर्तन में डाल दिया जाता है तो नए मिश्रण में रस और जल का अनुपात क्या हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपका क्या है, यहाँ पर आपका रस है भाई और यहाँ पर आपका क्या है, जल। इन दोनों का जो अनुपात भाई दे रखा है वो क्या दे रखा है, इनका अनुपात दे रखा है तीन अनुपात पाँच और इसका दे रखा है तीन अनुपात एक। भाई देखो मिलाने की जब बात करी जाए ना तो इनकी जो सम ऑफ वैल्यू होनी चाहिए वो बराबर होनी चाहिए। कहने का मतलब ये तीन दो पाँच आ रहा है, ये पाँच तीन आठ बन रहा है और ये कितना बन रहा है, तीन एक चार बन रहा है। तो हमारा इनका सम जो है वो बराबर होना चाहिए, तो हम इसको दो से गुणा कर देंगे। अगर हम इसको दो से गुणा करेंगे तो यहाँ पर आपका तीन दूनी छः रेशो हो जाएगा, है ना, और दो एक कम दो रेशो हो जाएगा। और ये तो इसमें तो हमने गुणा नहीं किया, ये आपका सेम रेशो तीन और पाँच हो जाएगा। अब रेशो देखो बराबर हो गए, पाँच तीन आठ छः दो आठ। अब आप मिला लो, अब आप मिलाओगे तो ये छः तीन नौ रेशो और पाँच और दो सात रेशो, नौ अनुपात सात आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्योंकि अगर आप इसे ए मानोगे, इसे आप ए मानोगे और इसे बी मानोगे, तो इसे भी आप ए मानोगे और इसे भी आप बी मानोगे, ठीक है। ये रस का ए और अनुपात बी है और ये जल का ए अनुपात बी है, तो यहाँ पर भी आपका ये ए है और ये बी है, ये ए है और ये आपका क्या है, बी है। तो यहाँ पर जो अनुपात निकल के आएगा, ए ए जोड़ दो और बी बी जोड़ दो। ए क्या है, तीन है और ये छः है तो छः तीन नौ आ जाएगा। ये बी जो है पाँच है, ये इधर भी दो है तो पाँच दो सात हो जाएगा। नौ अनुपात सात आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बढ़ो भाई अगले क्वेश्चन की तरफ। मैं देखो आराम से पढ़ा रहा हूँ और एक एक बात क्लियर करके जा रहा हूँ, कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए आप लोगों को। अब देखिए ये आपको फॉर्मूला किसका, ए प्लस बी सिक्स दे रखा है, ए बी चार दे रखा है, A cube plus B cube बराबर आपको मान बताना है। मैं कहता हूं कि आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए ए प्लस बी का होल क्यूब का। अगर आपको फॉर्मूला पता है तो आप इसे सॉल्व कर लेंगे। A cube plus B cube, ठीक है, प्लस आपका कितना होता है, थ्री ए बी, यही तो होता है, और साथ में क्या होता है आपका ए प्लस बी। अब ए प्लस बी कितना दे रखा है, छः, छः का क्यूब कितना होता है, छह छत्तीस, छक्का दो सौ सोलह। भाई मेरा जो देसी पढ़ाने का तरीका है, आप लोग मेरी लैंग्वेज में कभी मत जाना, ठीक है। मैं ऐसे ही पढ़ाता हूँ और ऐसे ही मैंने पढ़ाई की है।
Three A B, A B कितना दे रखा है आपका, चार दे रखा है, तो यहाँ पर थ्री इंटू फोर, और ए, ए प्लस बी कितना दे रखा है आपका, छः दे रखा है, इंटू छः, तो आपका कितना होगा, चार ते बारह, बारह छंग बहत्तर। आप जब इसमें से सेवेंटी टू माइनस कर देंगे तो आपका A cube plus B cube आ जाएगा। माइनस कर दो भाई, यहाँ पर अब बचेगा चार, ठीक है, और यहाँ पर कितना बचेगा आपका दस, दस में से सात गया आपका बचा सॉरी ग्यारह, सात चार ग्यारह, सॉरी बच्चों सात चार ग्यारह, और वहाँ पर बचा एक, एक सौ चवालीस आपका जो है वो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। थोड़ा सा राइटिंग का इशू आप सभी को लग रहा होगा, राइटिंग का इशू इसलिए आता है क्योंकि मेरे पास अभी राइटिंग पैड छोटा है, तो उस चीज़ को आप लोग मैनेज किया करो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, एक जीवा द्वारा वृत्त के केंद्र और दीर्घ चाप पर बनाए गए कोण का योग 180 डिग्री है। वृत्त के केंद्र पर बनने वाला कोण जो है वो कितने डिग्री का होगा? तो ये भी क्वेश्चन आपका जो है वो बहुत बार मैंने करवा दिया है, बहुत सारे बच्चे जो है उसे जस्ट इन सेकंड में कर लेंगे, ठीक है। तो मैं फिर भी सिखा देता हूँ, आपको पता होना चाहिए। देखिए यहाँ पर मैंने डाली एक जीवा, ये मैंने जीवा डाल दी, ठीक है, और माना मैंने ये आपका सेंटर है, ये जीवा आपकी ए बी है, ओके। अब इसमें क्वेश्चन बोला गया है कि जीवा द्वारा परिधि पर, दीर्घ चाप मतलब परिधि पर, तो दीर्घ चाप पर बना हुआ कोण, ठीक है, ये दीर्घ चाप पर कोण बना दिया भाई, ठीक है, और उसके बाद एक कोण मैंने बना दिया सेंटर के ऊपर, जैसा कि इसमें क्वेश्चन में कहा गया है। कहा कहा गया है कि एक जीवा द्वारा वृत्त के केंद्र पर, केंद्र पर और उसकी दीर्घ चाप पर बने हुए कोण का योग 80 डिग्री है। तो देखिए मैंने एक चीज बताई है कि जब आपकी ये क्या बनी हो, जब ये आपकी जीवा हो, जीवा से केंद्र पर बना हुआ जो कोण होगा वो परिधि पर बने हुए कोण का दोगुना होगा। कहने का मतलब अगर ये x होगा तो ये आपका 2x होगा। इन दोनों का योग जो है वो 180 डिग्री दे रखा है, मतलब 2x और 1x आपका 3x बराबर कितना दे रखा है, वो आपका 180 डिग्री दे रखा है। तो x बराबर आपका कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा। हमसे कौन सा पूछा गया, हमसे वृत्त के केंद्र पर बना हुआ कोण पूछा गया है, तो ये क्या हो जाएगा, 120 डिग्री हो जाएगा, जो कि आपका डी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। I hope बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब अगली बार इस क्वेश्चन को आप अपनी मर्जी से कर लेंगे। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक वस्तु के अंकित मूल्य 480 रुपए था, लेकिन दुकानदार उसे 5% की छूट देता है तो अंत में वह किस मूल्य पर बेचता है। अब देखिए अगर आप 480 की कोई चीज़ है, ठीक है, और उसको आप 5% की छूट पर बेच रहे हैं, मतलब आप 95 पर बेच रहे हैं, ठीक है, 95 पर ही तो बेच रहे हैं। अब इसको सॉल्व कर लो, जीरो से चला गया जीरो, ठीक है, पाँच दूनी दस और उन्नीस पंचे पंचानवे होता है, दो से इसको काट लो, ये आपका आ गया 24 आ गया। उन्नीस चक्कू छिहत्तर, छः कहाँ पर है आपका, दो में है, उन्नीस चक्कू छिहत्तर कैरी आया सात, उन्नीस दूना अड़तीस, अड़तीस आठ सात पंद्रह, पैंतालीस आपका जो है वो फोर फाइव सिक्स आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका डी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है।
थोड़ी वॉइस आपको थोड़ी बीट लगेगी क्योंकि थोड़ा भाई अभी मेरा गला सही नहीं है। चलिए ये क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ भाई होमवर्क के अंदर, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप लोग होमवर्क में करेंगे, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है। अगर आपसे नहीं होता है तो मैं अगली जो आपकी practice set की class होगी उसके अंदर मैं आपको इस क्वेश्चन को करवा दूंगा। क्लियर है? आज हमने टोटल कितने क्वेश्चन कंप्लीट किए? आज हमने टोटल सॉरी आज हमने टोटल थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट किए। याद रखिएगा हमने आज तीस क्वेश्चन को कंप्लीट किया है। तो हर एक class में क्वेश्चन कोशिश करेंगे कि हम तीस से पैंतीस क्वेश्चन कंप्लीट करें। class थोड़ी लंबी होगी लेकिन भाई जितने ज़्यादा क्वेश्चन की आप practice कर लोगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। मिलते हैं अगली class में अगले नए क्वेश्चंस के साथ, बेहतरीन class करेंगे अगली भी। और हम यहाँ तक जो भी बच्चे बने रहे हैं उन सभी से निवेदन है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और अगर आप यहाँ तक बने रहे हैं तो वीडियो भी आपको पसंद आई होगी तो भाई अब लाइक और शेयर कर दो भाई। आप लोगों के एक लाइक और शेयर से मुझे जो मोटिवेशन मिलती है ना भाई, मुझे class करवाने में और मज़ा आता है, मैं और अच्छी तरीके से कोशिश करता हूँ बच्चों को पढ़ाने की। ओके, चलो मिलते हैं कल की class में। Bye bye, love you.